तो गाइज हम किसमें आ चुके हैं, अब अपने एंड्रॉयड स्टूडियो में आ चुके हैं। अब गाइज जो हमारा यहाँ पे मेन्यू था, राइट, कैटलॉग एक्टिविटी में वो ये था, दो ये थे, राइट। एक तो हमारा क्या था, ऑन क्रिएट ऑप्शन मेन्यू था और एक ये था। अब गाइज अभी हमने मेन्यू के बारे में डिस्कस नहीं करा था तो मेन्यू पे देख लेते हैं। और गाइज जैसे हमारे रिसोर्स में हम Layout फाइल्स कर लेते हैं डॉट एक्स एम एल, जैसे मैप सारी होती हैं, ऐसी जो मेन्यू होता है गाइज वो भी क्या होता है, यहाँ पे हमारे एक्स एम एल की ही फॉर्म में क्या होता है, सेव होता है। तो ये हमारे दो क्या है, मेन्यू है गाइस। अगर आप इसमें रिसोर्स फोल्डर में जाओ तो यहाँ पे मेन्यू नाम का जो हमने क्रिएट करा था स्टार्टिंग में, राइट, उसमें क्या है, दोनों हमारे मेन्यू है। तो गाइस जिस चीज़ की हमें ज़रूरत नहीं है फिलहाल उसे बंद कर देते हैं। एंड हमें मेन्यू एडिटर की भी ज़रूरत नहीं है, हमें मेन्यू कैटलॉग ही देखना है अभी, राइट। तो एडिटर भी बंद कर देता हूँ गाइस। एंड यहाँ पे सिंपल कोड देखना है हमें। हमारी ये क्या होती है, मेन्यू। ये भी किस फॉर्म में होता है, एक्सएमएल फॉर्म में होता है। और इसे क्या कहते हैं, ओवरफ्लो मेन्यू कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये ऊपर ऐप एक्टिविटी वाले उसमें बार में होता है। ओके, अब गाइस ये जो मेन्यू होता है इसका क्या हम क्या स्टार्ट करते हैं, ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं मेन्यू के यूज से। इसमें हमारे पास तीन नेम स्पेस वाले टूल्स होते हैं। फिर इसका गाइस यहाँ पे टूल्स में कॉन्टेक्स्ट दे रखा है, कौन सी एक्टिविटी से इनहेरिट कर रही है, कैटलॉग एक्टिविटी। ओके, ये हमने यहाँ पे बता दिया। अब यहाँ पे हमने डिफाइन कैसे करते हैं, आइटम की फॉर्म में। एक आइटम ये है, एक आइटम ये है। अगर मैं इसे स्प्लिट करूँ तो हमारा यहाँ पे ओवरफ्लो मेन्यू दिख भी रहा है गाइस, यहाँ पे हम देख भी सकते हैं कौन से दो ओवरफ्लो मेन्यू है हमारे, insert dummy data and delete all pet. तो गाइस हमारे ये आ गए, एक तो आईडी आ गया, स्ट्रिंग दे दिया हमने एक्शन इंसर्ट डमी डेटा, तो ये तो आ गई गाइस आईडी जिससे रेफर करेंगे इसे। फिर आ गया हमारा टाइटल, टाइटल मतलब जो हमें दिखेगा। और गाइज ये जो है show as action, show as action मतलब होता है जैसे गाइज अगर जो हमारा क्या है, जो ओवरफ्लो मेन्यू है, राइट, तो अगर आप देखो एक होता है ऐसे बाहर की तरफ ऑप्शन दिखना है, जैसे ये क्या है हमारे डॉट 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 दिख रहे हैं, राइट। तो जैसे ही मैं इन्हें क्लिक करूंगा तभी ये ऑप्शन क्या होंगे, ड्रॉप डाउन होंगे। तो ये यही होता है कि शो एज एक्शन मतलब ये जब तक हम इस पर क्लिक ना करें तब तक दिखे ना, हिडन रहे। तो ये इसकी क्या होता है, एक एट्रीब्यूट होता है जो हम इसे यहाँ पे यूज करते हैं। अब गाइज ये इनहेरिट इन्हें किसके अंडर में आते हैं, ये जो हमारी क्लास है जो इसे क्या करती है, जिसके अंडर में आता है, किसके मेथड हैं ये मेन्यू वाले, वो है गाइज हमारी पेरेंट क्लास के। और पेरेंट क्लास गाइज हमारी कौन सी है, जो पेरेंट एक्टिविटी है वो है ऐप कॉम्पैक्ट एक्टिविटी। तो जो मेन्यू आते हैं गाइज, मेन्यू वाले जो ये हम जिसको ओवरराइट करेंगे, राइट, वो किसके अंडर में आते हैं, ऐप कॉम्पैक्ट एक्टिविटी में प्री डिफाइंड होते हैं गाइज। और क्योंकि हम यहाँ पे ऐप कॉम्पैक्ट एक्टिविटी को क्या कर रहे हैं, एक्सटेंड कर रहे हैं, मतलब इनहेरिट कर रहे हैं, सब क्लास कर रहे हैं किसकी, कैटलॉग एक्टिविटी की, जो हमारी मेन एक्टिविटी है। इस वजह से गाइस इसके जो हमारे दो और मेथड होते हैं जो मेन्यू को एक तो क्रिएट करता है और एक क्या करता है गाइस, उस पर सेलेक्ट करने की हमें पावर देता है। दोनों को हमें क्या करना पड़ता है, ओवरराइट करना पड़ता है। ये दोनों मेथड्स हमारे पास ऑलरेडी वेल रिटन है। तो गाइस यहाँ पे हम क्या यूज कर सकते हैं, ऑन क्रिएट ऑप्शन मेन्यू। ये क्या क्रिएट कर रहा है गाइस, ऑप्शन क्रिएट कर रहा है। इसके पैरामीटर में आप देख लोगे तो मेन्यू टाइप का ऑब्जेक्ट यहाँ पे है और इसका डेटा टाइप क्या है, मेन्यू टाइप का डेटा ऑब्जेक्ट। अब गाइज इसमें हमने क्या करा, गेट मेथड लगा दिया, क्या करने के लिए, इन्फ्लेटर लगा दिया, इन्फ्लेट कर दिया। इसमें इसकी आईडी दे दी। इसकी आईडी देखोगे आप तो अगर इस पे मैं कंट्रोल बी करूं राइट, तो ये कहाँ जाएगा गाइस, जो हमारी मेन्यू कैटलॉग थी, जो मैंने एक्सएमएल फाइल बनाई थी, तो ये एक्सएमएल फाइल को उठा के क्रिएट कर रहा है जो उसमें हमने ऑप्शन दे रखे हैं। और ये ऑब्जेक्ट कौन सा ले रहा है, मेन्यू टाइप का ले रहा है। तो इसने बता दिया कि ओके ये सारी हमारे पास वैल्यू है मेन्यू की, और रिटर्न क्या दे दिया इसने, ट्रू दे दिया। तो गाइज ये क्या होती है, इससे बेसिकली हम करके आ रहे हैं गाइज मेन्यू इन्फ्लेट कर रहे हैं। इन्फ्लेट मतलब गाइस बनाना। होपफुली गाइस ये समझ में आ गया हो आपके। यहाँ पे क्या करा हमने, इन्फ्लेटर लगाया, उसे इन्फ्लेट कर दिया किसको, मेन्यू को। और इसका एड्रेस क्या है, जो हमारा रिसोर्स में मेन्यू के अंदर जो एक्सएमएल फाइल है, तो और इसमें मेन्यू पास कर दिया। ये इसका गाइस सिंटैक्स है कि मेन्यू पास होगा इसके अंदर, ये तो सिंटैक्स है। और जो इसकी आईडी है वो हमने कौन सी दे दी, जहाँ पे हमने क्रिएट करा है मेन्यू। ये पूरा सिंटैक्स है गाइस जो ये लिखा है मैंने, ये सिंटैक्स है, ये ट्रू रिटर्न ट्रू सिंटैक्स है, और ये गेट मेन्यू इन्फ्लेटर यहाँ तक का पूरा सिंटैक्स है। ओके, ये पूरा प्री रिटर्न होता है। बस हमें क्या चेंज करना है गाइस, जो हमारी कहाँ पे मेन्यू वाली फाइल एग्जिस्ट करती है वो हमें खुद से लिखनी है और दे देनी है। तो इससे हमारा क्या होगा गाइस, मेन्यू क्रिएट हो गया। अब उस मेन्यू पे जो ऑप्शंस है गाइस उन्हें क्लिक करके कुछ ना कुछ होना भी चाहिए। तो उसके लिए हम कौन सा दूसरा मेथड यूज कर रहे हैं, ऑन ऑप्शन आइटम सिलेक्टेड। इसमें ये क्या है, आइटम है, किस टाइप का, मेन्यू आइटम टाइप का, डेटा टाइप का। अब गाइस इस ऑब्जेक्ट को हम यूज कर सकते हैं स्विच स्टेटमेंट में, जो क्या कर सकते हैं हम गेट आइटम आईडी वाले मेथड को कॉल करवा लेंगे और इसमें स्विच स्टेटमेंट लगवा दी। अब गाइस जब स्विच स्टेटमेंट लगवा दी तो इसमें हमने केस दे दिया कि कौन सा केस है। अब ये कैसे पता लगेगा गाइस हमें कौन सा केस है, अगर आप देखो यहाँ पे हमने आईडी दे रखी है R dot I D action insert dummy data. अब गाइस ये वाला एक्शन इंसर्ट डमी डेटा कहाँ है आईडी, मैं अगर इस पे कंट्रोल बी करूं तो कहाँ जंप हुआ हमारा जो आइटम था। तो मैंने इसकी क्या दे रखी थी, इस आइटम की आईडी दे रखी थी एक्शन इंसर्ट डमी डेटा। अब क्या इस, क्योंकि हमें चाहिए कि जैसे ही मैं डमी डेटा पे क्लिक करूं, जो हम कांस्टेंट वैल्यूज से क्या दे रहे हैं, एक टोरो वाला पेट की एक क्या डमी डेटा बना के इंसर्ट करेंगे इसके अंदर, राइट। तो ये वो हो जाना चाहिए। तो गाइस ये तो हो गई हमारी कि ये वर्क कैसे करेगी। अब ये केस डिफाइन करेगा कि किस पे क्लिक हो रहा है, जिस पे मैच हो जाएगा वो वाली आईडी सिलेक्ट होके उस पे वर्क हो जाएगा। अब गाइस इस वक्त अभी ये क्या है, हमारा कमेंट आउट हुआ हुआ है, क्योंकि अभी तक हमने इस पे कुछ करा है ही नहीं कि इंसर्ट डमी डेटा पे क्या हो, कुछ नहीं पता हमें क्या होना है। अब इस पे क्या कर लेते हैं गाइस, हमें इस पे फंक्शनैलिटी ऐड करनी है कि, कि जैसी इस पे क्लिक हो इंसर्ट डमी डेटा पे तो हमारा कुछ हो, तो क्या होना चाहिए हमारा, जैसी इस पे क्लिक हो कोई ना कोई मेथड चलेगा, राइट। तो गाइज यहाँ पे मैं एक मेथड बना लूंगा इंसर्ट पेट। तो गाइज ये अभी सिर्फ मैंने यहाँ पे मेथड का नाम दे दिया है, ये मेथड अभी हमने क्रिएट तो करा नहीं है, इसलिए यहाँ पे क्या आ रही है, एरर आ रही है। और मैंने इसको यहाँ पे अब गाइज ये क्रिएट तो कर लिया मैंने, अब इसको क्रिएट भी कर लेते हैं एक मेथड को अपने, किस वाले मेथड को, इस वाले इंसर्ट पेट वाले, पेट वाले मेथड को। तो मैं क्या कर लूंगा, प्राइवेट, एक प्राइवेट टाइप का private void insert pet, and मैंने इसकी पेट की क्या दे दी, बॉडी दे दी। अब गाइस जो मैंने यहाँ पे इंसर्ट क्या बना लिया, मेथड बना लिया, जो मेथड मैं कहाँ कॉल करूंगा, यहाँ पे इंसर्ट पेट के उस पे, राइट। तो यहाँ पे इंसर्ट पेट वाला मेथड होगा, जो जिस मेथड में क्या करूंगा गाइस, मैं जितने भी हमारे पेट हैं वो इंसर्ट कर दूंगा। अब गाइस ये इस वक्त जो मेथड है हमारा एम्प्टी बॉडी है, इसमें कुछ हो तो रहा नहीं है। तो गाइस इसमें अगर आप सोचो यहाँ पे सिर्फ हमें एक मेथड नहीं चाहिए ना, हमें चाहिए कि जैसे ही पेट इंसर्ट हो, राइट, हमारा पेट इंसर्ट हो जाए, हमारा क्या अपडेट हो जाए, जो हमारी रो शो होगी, हमें चाहिए कि वो दिखे हमें कि रो अपडेटेड वाला, जो हमारा पहले डिस्प्ले कौन सा मेथड था, ये वाला मेथड था, ये क्या अपडेट कर दे किसको, जो हमारी रो वाली वो थी, राइट। तो गाइज मैं इसे क्या करूंगा, इसका एक चीज और कर सकते हैं, यहाँ इंसर्ट पेट के बाद मैं ये वाला जो मेथड है हमारा कौन सा, डिस्प्ले डेटाबेस इन्फो, मैं इसको भी क्या कर दूंगा, अपडेट कर दूंगा। तो मैं जैसे ही यहाँ पे डिस्प्ले डेटाबेस इन्फो लूंगा गाइस, तो यहाँ पे क्या हुआ गाइस इस टाइम पे कि जैसे ही मैंने यहाँ पे डिस्प्ले, आ, डिस्प्ले डेटाबेस इन्फो लिया, तो पहले क्या हुआ गाइस, इंसर्ट हुआ। जब मैंने इंसर्ट डमी डेटा पे क्लिक करा, इंसर्ट हुआ, और इंसर्ट होते ही क्या अपडेट होगा, कौन सा मेथड चलेगा हमारा, डिस्प्ले डेटाबेस इन्फो। और उस पे क्या जो टेबल, नई टेबल इंसर्ट हुई होगी गाइस, वो दिख जाएगी कि अच्छा नई टेबल इंसर्ट हो गई है, राइट। तो ये तो हो गया गाइस हमारा ये वाला कॉन्सेप्ट कि कैसे हमें टेबल इंसर्ट करनी है और कैसे उसे डिस्प्ले करवाना है, कि कैसे क्लिक करते ही वो अपडेट हो जाए। तो ये वाला कॉन्सेप्ट होपफुली गाइस आपको समझ में आ गया हो। ये वाला में पहले क्या चलेगा, इंसर्ट पेट वाला मेथड चलेगा, जिसमें अभी हम कॉन्सेप्ट लिखेंगे कि कैसे हमें इंसर्ट करने हैं पेट, और उसके बाद एकदम से जैसे ही वो रो अपडेट हो जाए, जो हमारा डिस्प्ले करवा रहा है डेटाबेस इन्फो को, वो क्या, वो वाला मेथड चल जाएगा, जिसकी वजह से हमें क्या हो जाएगी गाइस, हमारी रो अपडेट हो जाएगी। अब गाइस यहाँ पे हमें क्या-क्या चेंजेस करने हैं वो देख लेते हैं। एक सबसे पहले एक चीज कर लेता हूँ, यहाँ पे गाइस जो हमारा इंस्टेंस है, ये सारे जो पेट डीबी हेल्पर के हैं ये यूज होने ही होने हैं। तो ऐसा कर लेते हैं, इसे यहाँ पे ऊपर क्या बना लेते हैं, ग्लोबल वेरिएबल बना लेते हैं। तो इससे क्या होगा गाइस, हमें आसानी होगी, हमें बार-बार इसे लिखना नहीं पड़ेगा, इसका इंस्टेंस नहीं बनाना पड़ेगा गाइस। ये क्या हो जाएगा, एक ग्लोबल इंस्टेंस बन जाएगा। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ एम डी बी हेल्पर। तो ये क्या बन गया गाइस, एक ग्लोबल वेरिएबल बन गया हमारा। और यहाँ पे गाइस अब जब ये ग्लोबल वेरिएबल बन चुका है तो मुझे यहाँ पे पेट डीबी हेल्पर की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, एक ग्लोबल वेरिएबल है। अब गाइस यहाँ पे थोड़ी सी और हमें चेंजेस करने पड़ेंगे। एक तो जो हमारा ये डिस्प्ले डेटाबेस इन्फो है गाइस, अब हमें इसे भी शो करवाना है, राइट। तो इसे का मैं क्या कर दूंगा, कमेंट हटा दूंगा और ये वाला मैं हटा दूंगा एसक्यूलाइट वाला।
क्योंकि अब हमें रीडेबल नहीं चाहिए, राइटेबल चाहिए। अब गाइस किसको क्या कर लेंगे हम, जो हमारा क्या था, जो मेथड था, राइट, इंसर्ट पेट वाला, उसमें वर्क कर लेंगे। उसमें वर्क कैसे करेंगे वो देख लेते हैं गाइस। अब हमें क्या ऑब्जेक्ट बनाना है गाइस, एसक्यूलाइट टाइप का। तो मैंने यहाँ पे क्या ले लिया, एसक्यूलाइट डेटाबेस टाइप का एक डीबी का क्या बना लिया मैंने, ऑब्जेक्ट डेटा टाइप बना लिया। और यहाँ पे मैंने क्या यूज कर लिया गाइस, अपना ग्लोबल जो हमने इंस्टेंस क्रिएट किया था वो यूज कर लिया। और यहाँ पे क्या यूज करेंगे guys, get writable database, readable नहीं राइटेबल। अब ये तो हो गया गाइस हमने लिखने के लिए। अब क्या यूज करेंगे हम, जिसकी हेल्प से हमें कंटेंट वैल्यूज, जिसकी हेल्प से हमें इंसर्ट करना था, राइट। तो गाइस यहाँ पे आ गया हमारा कंटेंट वैल्यूज और इसका मैंने क्या बना दिया, एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया वैल्यूज के नाम से, एंड यहाँ पे सिंपल हमने यहाँ पे इसको ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया गाइस। अब क्या करेंगे गाइस, इसमें वैल्यूज पुट कर देंगे। कहाँ क्या ऐड करना था गाइस, हमें पेट एंट्री ऐड करनी थी, पेट एंट्री डॉट, तो क्या है पेट नेम से स्टार्ट करेंगे गाइस। तो पेट नेम पे क्या वैल्यू दे देंगे हम गाइस, टोटो। दूसरी वैल्यू क्या Input करेंगे हम, डॉट पुट स्टेटमेंट यूज करके पेट एंट्री डॉट, हम क्या यूज करेंगे, ब्रीड यूज करेंगे गाइस। आप गाइस यहाँ पे हम क्या यूज कर रहे हैं, कांस्टेंट यूज कर रहे हैं, ओके। इसकी क्या ले लेंगे, टेरियर, एंड यहाँ पे हमारा हो गया। फिर गाइस वैल्यूज ले लेंगे, फिर इसमें पुट कर देंगे pet entry dot column gender. और जब गाइस यहाँ पे अब जेंडर लिखेंगे हम, तो यहाँ पे अब हम डायरेक्ट स्ट्रिंग नहीं दे सकते क्योंकि हमारा क्या इंटीजर टाइप का है, राइट। तो इसको भी, क्योंकि गाइस ये सब क्लास थी, राइट, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, जेंडर, क्योंकि गाइस हमें एक्सेस करना है अब सिंपल क्या, उसका जो कॉलम था, तो यहाँ पे आप क्या ले लेंगे, मेल ले लेंगे, एंड वैल्यूज डॉट पुट। अब क्या बचा है गाइस, हमारा वेट और बचा है, तो मैं यहाँ पे वेट भी Input कर देता हूँ, डॉट कॉलम वेट, और यहाँ पे हमने वेट क्या दे दिया गाइस, सेवन। तो गाइस यहाँ पे क्या हो गया, और ये गाइस यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पे जेंडर पे हमने अलग से वो क्यों दिया, क्योंकि गाइस अगर आपको याद हो जो हमारी पेट एंट्री वाली क्लास थी तो उसमें जो जेंडर थे उसकी हमने एक अलग कॉन्स्टेंट्स क्रिएट करे थे, राइट। और ये क्या है गाइस, स्ट्रिंग है, जबकि ये क्या किसमें वैल्यू, जेंडर मेल की वैल्यू क्या है, इंटीजर में है, राइट। तो हमने क्या पास कर दिया, एक और सब कांस्टेंट पास कर दिया जिसमें हमने वैल्यू स्टोर करी है। अब ये मैंने आपको बताया था, ये खाली हम क्या कर रहे हैं गाइस, वैल्यू पुट कर रहे हैं, अभी हमने इंसर्ट नहीं करी है। तो इसके लिए हम किसमें स्टोर करेंगे गाइस, ये सारी वैल्यू एक लॉन्ग टाइप के उसमें स्टोर करेंगे और इसको नाम दे देंगे न्यू रो आईडी। और क्या लिखना था गाइस हमें, डेटाबेस जो हमने क्या करा था यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट करा था, राइट। डेटाबेस में क्या कर देंगे, सिंपल इंसर्ट कर देंगे, इंसर्ट वो थी। उसके बाद क्या था गाइस, हमने टेबल नेम करना था, तो pet entry dot table name हो गया हमारा, नल हो गया, एंड हमारी तीसरी वो क्या थी गाइस, वैल्यूज थी, तो यहाँ पे मैंने वैल्यूज दे दी। अब गाइस इसको मैं सिंपल ऐसे भी लिख सकता था, अगर मैं यहाँ पे लॉन्ग रो आईडी नहीं लेता, सिंपल डीबी जो हमारा डेटाबेस ऑब्जेक्ट था उसमें इंसर्ट कर देता, ओके। और यहाँ पे पेट एंट्री में सीधा टेबल नेम, नल और वैल्यूज, ये वो पार्ट है गाइस जो हमने इंसर्ट करा है, जो हमें पता था।
जो हमने कोडिंग में देखा था। लेकिन इसकी जो वैल्यू होती है गाइस वो क्या होती है, हमें एक आउटपुट मिलेगा। जैसे ये न्यू रो आईडी है, तो जब गाइस ये किसमें जाएगी, रिटर्न जाएगा। तो ये वाला जब मेथड रन होता है गाइस, तो ये जो गाइस आईडी होती है हमारी, ये बेसिकली क्या जाएगी यहाँ पे, दो दो हमेशा इस पे क्या होता है गाइस, जो पैरामीटर होता है इसमें रिटर्न, क्योंकि जो हमारा जो एक कंटेंट वैल्यूज होते हैं इसके एक तो तीन पैरामीटर्स होते हैं और एक रिटर्न वैल्यू होती है। और रिटर्न वैल्यू किस टाइप में जाती है, आईडी टाइप में जाती है, कि या तो इसमें एक पॉजिटिव वैल्यू जाएगी जो हम इसमें भेज रहे हैं, जो वैल्यूज भेज रहे हैं, या फिर एक नेगेटिव वैल्यू जाएगी। तो उस बेसिस पे हम क्या डिटेक्ट कर लेंगे गाइस कि हमारा सब कुछ सही वर्क कर रहा है या नहीं।